सो, हमारा ये वीडियो एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर होने वाला है। बेसिकली मुझे एक क्वेश्चन आया था कि जो हमारा abaqus है उसके अंदर हम वेरिएबल Amplitude लोडिंग कैसे देते हैं, या फिर कह सकते हैं कि अगर हम जैसे Cyclic लोडिंग दे रहे हैं तो उसमें क्या होता है, हमारा लोड का मैग्नीट्यूड वेरी करता है with the respect of time. तो वो वेरिएबल Amplitude हम किस तरह से फॉर्म करते हैं, उसे हम कैसे असाइन करते हैं, वो इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो आइए कुछ नया सीखते हैं। सो बेसिकली हम क्या करने वाले हैं, ये जो आपको अभी सामने में ये जो ग्राफ दिख रहा है, ठीक है, हम बेसिकली इसी ग्राफ को abaqus के अंदर प्लॉट करने वाले हैं। तो मैं एक बार ओवरव्यू दे देता हूँ ये है क्या। ये आपको जनरली Cyclic लोडिंग के रिसर्च पेपर में या फिर जहाँ वेरिंग हमारा Amplitude वाले लोडिंग्स होंगे उस वाले पेपर, रिसर्च पेपर में आपको जनरली देखने को मिलेगा। तो ये बेसिकली क्या है, ये हमने एक Amplitude क्रिएट किया है। फॉर एग्जांपल अगर मैं कहता हूँ कि मेरे पास एक कॉलम है जिसके ऊपर मैं क्या ना लेटरल लोडिंग दे रहा हूँ, ठीक है, Cyclic में हम जनरली लेटरल लोडिंग देते हैं। तो उस लेटरल लोडिंग में मैं क्या कर रहा हूँ कि जो हमारे वन साइड है हमने दे दिया टेन किलोन्यूटन हमें पुश करना है। ओके, सो अब क्या होगा, हमने पुश कर दिया, लेकिन Cyclic में क्या होता है वो वापस अपने पोजीशन पे आता है। तो हम क्या कर रहे हैं कि इन अब इस लोड को हम वेरी नहीं कर सकते, तो हम इस लोड के साथ एक Amplitude के ग्राफ को प्लॉट कर देंगे, यानी फिक्स कर देंगे। तो उससे क्या होगा, फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे आप देखोगे तो ज़ीरो पे मेरा ज़ीरो है, जो आपको यहाँ टाइम और Amplitude के इस सबसे पहले वाले कॉलम में दिख रहा होगा, ठीक है। और टाइम जब मेरा ज़ीरो पॉइंट वन फाइव अगर मैं इसको सेकेंड्स में लूँ, ठीक है, तो ज़ीरो पॉइंट वन फाइव सेकेंड में ज़ीरो पॉइंट वन है। That means क्या है, मैंने जो वो टेन दे रखा है ना, वो पॉइंट वन फाइव सेकेंड में ओनली वन किलो न्यूटन एक्ट कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट जब वो थ्री सेकेंड पे जा रहा है तो माइनस ज़ीरो पॉइंट वन है, that means क्या है, वो ten multiplied by zero point one, like, तो वो क्या हो रहा है, माइनस निगेटिव डायरेक्शन में मेरा क्या हो रहा है कि वन किलो न्यूटन एक्ट कर रहा है। सो बेसिकली क्या होने वाला है कि हमने जो ऐसे करके पुश दे रखा है, फॉर ये हमारा कॉलम है, इसको हमने पुश दे रखा है, तो पुश देने के बाद वो पहले वन पॉइंट फाइव सेकेंड में क्या होगा कि वो वन किलो न्यूटन पुश करेगा एंड then वो ज़ीरो आकर के वापस माइनस निगेटिव की तरफ पुल करेगा उसे। तो ये हमारा पुश एंड पुल का मोशन हो गया जो कि Cyclic में होता है। तो बेसिकली क्या हो रहा है कि आपको इसमें देख रहा, देखने को मिलेगा कि ये इंक्रीमेंट होता जा रहा है हमारा लोडिंग। तो हम जब इस Amplitude को उस लोड के साथ असाइन कर देते हैं ना, तो उस लोड का वैल्यू तो टेन रहता है, मगर वो मल्टीप्लायर, ये जो वैल्यूज़ हैं हमारे zero point one, one point zero, one point zero point two five, ये क्या है हमारे उसके मल्टीप्लायर हैं। या that means कि वो ज़ीरो सेकेंड में ज़ीरो रहेगा, नेक्स्ट one point one five second में हमारा क्या होगा, ज़ीरो पॉइंट वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू फाइव में ज़ीरो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी ज़ीरो हो जाएगा उसका वैल्यू। ज़ीरो पॉइंट थ्री में हमारा माइनस वन पॉइंट वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी माइनस का वन हो जाएगा। तो सिमिलर वे में वो क्या होगा, एक Cyclic मोशन क्रिएट करेगा। सो, ये जो Amplitude डाटा है हम अब abaqus में कैसे करेंगे, सबसे पहले हम जाएंगे अपने जो भी हमारा मॉड्यूल खुला हुआ है ना, ये आपने देख रखा होगा, मैंने पहले भी यूज़ कर रखा है। इस पर पूरा आपको एक वीडियो मिल जाएगा, वैलिडेशन का पूरा tutorial बना रखा है। नहीं अगर आपको मिल रहा है तो फिर मैं आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। वैसे तो मिल जाना चाहिए, बहुत छोटा सा चैनल है हमारा, इसमें ज़्यादा वीडियोस भी नहीं है। तो इसमें हमें क्या करना है ना, ये हमारा जैसे हमने पार्ट प्रॉपर्टीज़ वगैरह क्रिएट कर लिए, हमें आना है लोड वाले सेक्शन में, ठीक है। Amplitude क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हमें Amplitude क्रिएट करना होगा और then उसको हम असाइन करेंगे। याद रखिए ये जो हमने मॉडल है इसमें हमने बकलिंग करके फिर मेन बनाया था, तो हम मेन वाले मॉडल को ही चूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि बकल वाले में हमने ऑलरेडी बकलिंग के इफ़ेक्ट को दे रखा है, तो इसलिए उस पर वो स्टेप के कारण वो वर्क नहीं करेगा। तो हमें मेन मॉडल में देना है, क्योंकि बकलिंग वाले में तो हमने क्या इम्परफेक्शन ऐड करने के लिए यूज़ किया था। सिमिलर वे में अब क्या है, हमें Amplitude डालना है, तो हमें जो मेरा मेन मॉडल है जिसमें हम वर्क कर रहे हैं उसमें हमें मैग्नीट्यूड डालना होगा, तो हम Amplitude डालना होगा। तो हम इस इसमें आएंगे, इसके लोड वाले सेक्शन में आएंगे। Then हमें जाना है टूल्स में। टूल्स के अंदर आपको यहाँ Amplitude का सेक्शन मिलेगा और उस Amplitude में क्रिएट करना होगा, ठीक है। अब इस Amplitude का नाम हम कुछ भी दे सकते हैं, हम अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए दे देते हैं Cyclic, because ये kind of a cyclic load है। और टाइप, ठीक है, टाइप हमने क्या है टेबुलर बना रखा है, हमने क्या है टेबल बना रखा है जो हमारा Amplitude डेटा और टाइम डेटा के रिस्पेक्ट में, तो हम इसलिए टेबुलर चूज़ करेंगे। अगर आपके पास और भी कुछ है, जैसे कि आपके पास स्पेक्ट्रम डेटा है तो आप स्पेक्ट्रम यूज़ कर सकते हैं, डीके डेटा है तो डीके यूज़ कर सकते हैं। ये जनरली हमें काम नहीं आता, हम टेबुलर यूज़ करते हैं क्योंकि जो हमने Cyclic बनाया उसका एक टेबल क्रिएट किया है एंड then उस टेबल को हम क्या कर रहे हैं abaqus के अंदर डाल रहे हैं। तो हमने टेबुलर चूज़ किया, कंटिन्यू किया। ये हमसे पूछ रहा है स्टेप टाइम या टोटल टाइम। ये क्या है कि हमने जो स्टेप्स बना रखे हैं ना, हम क्या है कि मल्टीपल स्टेप एक मॉडल में बना सकते हैं, ये आपको पता होगा। तो आप अगर ये हमें पूछता है कि जो हमारा पूरा एनालिसिस का ड्यूरेशन है उस पूरे ड्यूरेशन के लिए ये Amplitude अप्लाई करना है, या जो हम स्पेस स्टेप के अंदर टाइम असाइन करते हैं, जैसे वन सेकेंड दे रखा है तो स्टेप के टाइम के अकाउंट करना है, तो हम स्टेप टाइम लेते हैं क्योंकि वहाँ पे हम वेरी वेरी करेंगे तो हमारा ऑलरेडी Amplitude वेरी होने वाला है। अब यहाँ पे टाइम और Amplitude का डेटा मांग रहा है तो वो हम लेंगे एक्सेल से। एक्सेल में हमने जो ये बना रखा है टाइम और Amplitude का डेटा, इसको हम करेंगे कॉपी। कॉपी करके हम डालेंगे abaqus के इस वाले मॉडल में। पेस्ट करते ही आपको क्या दिख रहा है कि सारे डेटाज तो हमें यहाँ पे पेस्ट हो गए। एंड then okay okay करते ही क्या होगा कि हम अगर चेक करना है तो हम Amplitude के मैनेजर में जा सकते हैं और मैनेजर के आपको अंदर दिख जाएगा कि स्टेप टाइम के लिए एक टेबुलर डेटा क्रिएट है जो कि Cyclic लोडिंग का है, ठीक है। अब इस लोड, ये जो हमने Amplitude बनाया है इसको लोडिंग के ऊपर अप्लाई कैसे करना है। तो हम बेसिकली यहाँ आएंगे, हमने इसमें क्या डिस्प्लेसमेंट दे रखा है, आइदर हम यहाँ से एडिट कर सकते हैं या फिर हम एक नया क्रिएट करेंगे। तो क्योंकि आपको लोड अप्लाई करना पता है तो मैं क्या कर रहा हूँ, जस्ट एडिट करके हमने, मैं आपको बता देता हूँ कि हमने क्या कर रखा है ना, इसमें एक तो फिक्स बॉटम फिक्स कर रखा है और सेकंड एक डिस्प्लेसमेंट दे रखा है टॉप से, लेकिन हमें क्या है लेटरल देना है। तो मैं एक काम करता हूँ, एक आपको लेटरल लोडिंग दे के ही बताता हूँ, लेटरल डिस्प्लेसमेंट दे के बताता हूँ कि आखिर आ, हम Seismic Loading कैसे देते हैं। तो हमने ये मैकेनिकल चूज़ किया, मैं यहाँ पे इसका नाम दे देता हूँ seismic, S E A S M I C, seismic loading and displacement हमारा होगा क्योंकि हम डिस्प्लेस करके उसको अप्लाई करने वाले हैं। Then continue, ठीक है। तो अब ये हमसे क्या पूछ रहा है कि रीजन चूज़ करें। हम क्या करेंगे, बाउंड्री कंडीशन जो हमारा टॉप है वो चूज़ कर रहे हैं, क्योंकि टॉप को हमने नीचे फिक्स कर रखा है और टॉप को मूव करना है हमें, ठीक है। जनरली क्या होता है Seismic में हमारा बॉटम मूव करता है, लेकिन हम जब हम सिमुलेशन करते हैं तो हम क्या करते हैं कि बॉटम फिक्स करके टॉप मूव कर, करते हैं उसके, ठीक है। Then हम क्या करेंगे, then यहाँ से हम नीचे से uh, इसका सेट नहीं क्रिएट करना मुझे, एंड डन करते हैं। डन करने के बाद ये आएगा आपके पास, जैसा हमें पता है you one हमारा होता है एक्स डायरेक्शन में, you to होता है हमारा वाई डायरेक्शन में और you three होता है जेड डायरेक्शन में। तो हम वाई एक्सिस या जेड एक्सिस के अलोंग इसको मूव कर सकते हैं, तो हम दोनों में से कोई एक भी दे सकते हैं। हमने you to choose किया, अब यहाँ पे हम देंगे दस, टेन जो हमने दिया ये क्या है टेन एम एम। अब टेन से हमें क्या समझ में आ रहा है, मैं एक बार ग्राफ पे आपका आता हूँ। ये ग्राफ जो आपको दे, मैंने जो टेन दिया यानी कि अब क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट होगा। ये Amplitude हम किसी भी चीज़ के साथ असाइन कर सकते हैं, आइदर लोडिंग के साथ आइदर डिस्प्लेसमेंट के साथ। तो बेसिकली क्या दिया कि जब हमारा टाइम ज़ीरो होगा तो वहाँ पे डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो होगा। नेक्स्ट जब वन पॉइंट वन फाइव होगा तो हमारा डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, zero point one, that is one M M का डिस्प्लेसमेंट होगा। फिर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू फाइव पे वो वापस ज़ीरो पे आएगा एंड then फिर वो माइनस ज़ीरो पॉइंट वन है, ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड पे माइनस ज़ीरो पॉइंट, मतलब ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड पे वो माइनस ज़ीरो पॉइंट वन आ जाएगा। एंड सिमिलर वे में वो पॉजिटिव निगेटिव होता हुआ वो इंक्रीज करेगा टिल what, till हमने दे रखा है वन पॉइंट फाइव सेकेंड पे माइनस वन, यानी कि लास्ट पोजीशन जो होगा उसका वन पॉइंट फाइव सेकेंड के बाद होगा, और वो भी क्या होगा, negative direction of ten M M. Okay, so ये हमारा इस तरह से काम कर रहा है जो हमारा Amplitude वाली चीज़ें हैं, ठीक है। अब ये हमने टेन दे दिया, अब यहाँ आपको एक मिलेगा Amplitude। स्टार्टिंग में रैंप रहता है, रैंप मतलब क्या हो रहा है, रैंप मतलब हो रहा है ज़ीरो टाइम पे ज़ीरो एम एम और वन सेकेंड पे वन एम एम, यानी कि एक लीनियर ग्राफ आपका होता है। अगर मैं इसका ग्राफ क्रिएट भी कर देता हूँ, ग्राफ सर्ट लाइक here, अगर मैं यहाँ से ग्राफ क्रिएट कर दूँ, कौन सा वाला ग्राफ है ये, This one, okay. So ये अभी रिवर्स ले लिया है। ज़ीरो पे मैं ज़ीरो रखता हूँ एंड वन पे वन रखता हूँ। ओके, सो आपको ये कुछ इस तरह का ग्राफ दिख रहा होगा। ये एक्चुअली थोड़ा रॉन्ग है। सीन ये है कि हमारा डबल डेटा हो गया, that's it. Okay, सो हमारा ये ग्राफ बनेगा लीनियर, लाइक ज़ीरो सेकंड पे हमारा ज़ीरो रहेगा मैग्नीट्यूड एंड then वो इंक्रीज करता हुआ वन तक जाएगा। So basically this kind of graph हमें बन के वो रैंप डेटा में मिलता है। That means क्या है कि हम जब भी जो हमारा ये डेटा है ना, फॉर एग्जांपल अगर ये सिर्फ रैंप रहने देता हूँ तो इसका मतलब क्या है, ज़ीरो सेकंड पे ज़ीरो रहेगा, वन सेकंड पे वन होगा। अगर मैंने टोटल टाइम उसको टेन दे रखा है तो वन सेकंड पे वन होगा, टू सेकंड पे two and at last ten second पे वो जाके टेन होगा। सो ये लीनियरली बिहेव करेगा। अब हमें क्या करना है, Cyclic देना है, तो हम यहाँ से Amplitude हमारा Cyclic आ गया। पहले हमें Amplitude क्रिएट करना होगा वरना वो मिलेगा नहीं, ठीक है। सो हमने Cyclic Amplitude क्रिएट किया एंड then done. तो अब क्या हुआ कि ये हमने Seismic एक लोडिंग बना लिया जो कि इस पर एक्ट कर रहा है जेड डायरेक्शन में और वाई डायरेक्शन में, I don't know, okay Y direction में मैंने I think डाल दिया है। ओके ओके वाई डायरेक्शन में दे दिया। एक्स डायरेक्शन या जेड डायरेक्शन में हमें अप्लाई करना था, मैं इसको एडिट कर देता हूँ और यहाँ पे टेन डालूँगा। ओके एंड हाँ, तो आपको एरो एक दिख रहा होगा जो कि एक्स डायरेक्शन में ये ऑरेंज कलर का एरो आपको दिख रहा होगा। सो हमारा क्या हुआ कि बेसिकली लेटरल डायरेक्शन में एक लोड आ गया जो कि Amplitude के साथ आ गया, ठीक है। सो बेसिकली this तरह से हम इसी तरह से हम अप्लाई करते हैं। अब क्या है कि हमने जो स्टेप वन का टाइम दे रखा है, हम अगर स्टेप में जाएं और इसके मैनेजर में जाके इनिशियल एडिट करते हैं, ओके, तो हमने यहाँ टाइम पीरियड वन दे रखा है। सो जो हमने पूरा वो दिया है ना, उसका मतलब क्या है कि वन सेकेंड में वो मूव करेगा टोटल Amplitude. अगर मैं उसको वन पॉइंट फाइव देता हूँ तो वन पॉइंट फाइव सेकेंड में वो पूरा मूव करेगा। तो ये हमारा टाइम पीरियड हुआ कि जो भी हमने स्टेप टाइम दिया उसके अकॉर्डिंग वो पूरा जो हमारा Amplitude है वो वर्क करेगा। और क्योंकि वो Amplitude इस टाइम पीरियड पे वर्क कर रहा है, इसीलिए जो हमारा डिस्प्लेसमेंट है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट असाइंड है हमारे Amplitude के मल्टीप्लायर से, सो बेसिकली वो डील करेगा हमारा इस टाइम पीरियड के साथ। तो हम यहाँ टाइम पीरियड को जैसे चेंज करेंगे हमारा क्या होगा, Amplitude डेटा चेंज हो जाएगा टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग, और उसी से हमारा क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट भी चेंज हो जाएगा। सो बेसिकली ये था हमारा किस तरह से हम असाइन करते हैं। अब हमें क्या है कि अगर मेरे पास ऑलरेडी एक ग्राफ है, ऑलरेडी एक ग्राफ है तो उस ग्राफ से हम Amplitude डेटा हम कैसे लेते हैं। सो, मेरे पास एक मैंने ये ग्राफ ले रखा है, ठीक है। सो, अभी हम क्या करेंगे, इस इस ग्राफ का एक Amplitude डेटा क्रिएट करेंगे। सो, ये बेसिकली एक रिसर्च पेपर था जिसमें ये ग्राफ प्लॉटेड था। अब क्या है कि इसमें टाइम की वैल्यू नहीं दे रखी है, यानी कि टाइम हम अपने हिसाब से, अपने हिसाब से कैसे, क्योंकि क्या है कि स्टेप का हम जो वैल्यू देंगे उस हिसाब से टाइम होगा। जनरली हम क्वेसी डिस्प्लेसमेंट यूज़ करते हैं, like quasi Seismic Loading. Quasi का मतलब होता है कि हम एक स्लो वे में अप्लाई कर रहे हैं हमारा लोडिंग, जिससे क्या होता है कि हमारा जो जो इनर्शिया का वैल्यू होता है ना वो बहुत मिनिमम हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है हम उसको इग्नोर कर सकते हैं। हम नहीं चाहते कि हमारे रिजल्ट में जो है ना इनर्शिया वैल्यू आए, तो इसलिए कभी-कभी आप देखते होंगे कि जब आप रिसर्च कर रहे हैं, मतलब आप रेप्लिकेट कर रहे हैं या वैलिडेट कर रहे हैं, तो क्या होता है डेटा आपका सब चीज़ सही रहता है, लेकिन क्या होता है कि वैल्यूज़ ज़्यादा आती है। उसमें क्या होता है कि आपने जो टाइम पीरियड ले रखा है ना वो बहुत शॉर्टर है, जिसके कारण क्या हो रहा है कि वो बहुत क्विकली मूव करा रहा है हमारे जो भी मॉडल है उसको, जिसके कारण क्या आ रहा है डेटा इंक्रीज़ हो रहा है ड्यू टू इनर्शिया हमारा ऐड हो जा रहा है। तो हम उसको अवॉइड करने के लिए टाइम पीरियड जो है ना हम थोड़ा इंक्रीज़ करके लेते हैं। तो इसलिए टाइम पीरियड क्या है कि हमारा मेन फैक्टर नहीं है, हमारा मेन फैक्टर है हमने लोडिंग किस तरह से दिया है। तो जनरली आपको इसमें क्या देखने को मिल रहा है कि हमने इनिशियली ज़ीरो से लेके कुछ वैल्यूज़ दिए, एंड then ये एक कंसोलिडेशन पीरियड है, एंड then फिर increment and then consolidation period and then control. तो सो ये फाइव पार्ट्स में डिवाइडेड है। सो, जैसा कि मैंने कहा टाइम, तो हम हम दो हमारा बनता है टाइम वर्सेस ए एम पी का Amplitude का हम डेटा लेंगे। तो हम क्या करते हैं कि टाइम अभी रहने देते हैं, सबसे पहले Amplitude आते हैं। ज़ीरो टाइम पे हमारा Amplitude था ज़ीरो, ओके, ज़ीरो टाइम पे Amplitude ज़ीरो है। नेक्स्ट हम क्या देख रहे हैं कि ये कुछ टाइम के बाद, अब हमें अभी नहीं पता है टाइम क्या है क्योंकि वो हम खुद से भी असाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम कैसे कर सकते हैं, जैसे हम इसके नोड पॉइंट्स लेंगे one two three four five six seven eight nine ten, ये जितने नोड पॉइंट्स हैं। ओके, फॉर एग्जांपल इसमें हम थर्टी नोड पॉइंट्स है और हम कह रहे हैं कि जो हमारा वैल्यू है वो क्या होना चाहिए कि हम टोटल टाइम ले रहे हैं one three assume three seconds ले रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे थ्री सेकेंड्स डिवाइड बाय जितने हमारे नोड पॉइंट्स है thirty, so March thirty, Excel is awesome. Okay, so like I have to use calculator here. Okay, so मैं क्या करूँगा, फॉर एग्जांपल मैं ले रहा हूँ एग्जांपल के लिए कि मैं ऑलमोस्ट टेन सेकेंड तक मेरा मॉडल रन होना चाहिए, ठीक है। तो मैं टेन सेकेंड लूँगा और क्योंकि इसमें नोट पॉइंट मेरे थर्टी है तो मैं उसे डिवाइड बाय थर्टी करूँगा। ओके, सो ये ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री आ रहा है ऑलमोस्ट। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से स्टार्ट करूँगा zero, then zero point three three, then zero point six six, then zero point nine nine, sorry nine nine, then और we can say one, like this. हम क्या करेंगे, इंक्रीमेंट करते जाएंगे टेन सेकंड तक, तो हमारा टेन सेकंड तक आ जाएगा और ये जो वैल्यूज़ है हमें वो वो लिखना है, ठीक है। सो टाइम आप समझ गए कैसे यूज़ करना है। सेकंड Amplitude, Amplitude हमने क्या रखा है, ज़ीरो पे ज़ीरो है, ठीक है। जो हमारा सेकंड नोड पॉइंट है वो कहाँ पे है, ऑलमोस्ट नाइन पॉइंट फाइव के आसपास, ठीक है। नाइन पॉइंट फाइव ग्राफ में आपको नाइन दिख रहा होगा, लेकिन एक्चुअली क्या है कि ये मैंने पेपर में देखा था, वो नाइन पॉइंट फाइव उसमें डेटा दिया हुआ है। आपको ग्राफ के साथ डेटा भी पढ़ना होगा आपके रिसर्च पेपर में, तभी आपको पता चलेगा कि उस ग्राफ में कहाँ तक वैल्यूज़ आ रही है, ठीक है। तो ये नाइन पॉइंट फाइव। नेक्स्ट आपको वैल्यू क्या दिख रहा है, वो वहाँ से नीचे वन पे आया, तो हमने दिया वन, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से इंक्रीमेंट होके वो एट तक जा रहा है, तो हमने दिया eight, then one, then eight, one eight one eight, like this, ये इंक्रीमेंट कर रहा है। फॉर एग्जांपल मल्टीपल हो गए, लास्ट हमारा ये यहाँ पे वन पे आएगा, सो यहाँ पे एक वन दिया, ठीक है। ये बस मैं एक आइडिया दे रहा हूँ आपको बनाना कैसे है। आपको कंप्लीट एग्जैक्ट जितने नोड पॉइंट्स है उतने यूज़ करने पड़ेंगे, तब आपके ये ऐसे एक ग्राफ क्रिएट होगा, ठीक है। Then ये वन के बाद यहाँ से सीधा गया है ट्वेल्व पे, गॉट it. तो यहाँ से वन से मेरा क्या जाएगा, ट्वेल्व पे जाएगा। नेक्स्ट यहाँ से वापस आके ये वापस वन पे आया है, सो यहाँ से वन हो जाएगा, और then I think eight point five और नाइन, then nine. सो इस तरह से वन नाइन वन नाइन करके हमारा कंसोलिडेशन पीरियड है। एंड आफ्टर ये वन पे आएगा, फॉर एग्जांपल ये कंसोलिडेशन पीरियड ख़त्म हुआ तो ये एंड पॉइंट हमारा वन हो गया, ये जो आपको यहाँ पे सबसे नीचे। एंड then यहाँ से ये फिफ्थ कंसोलिडेशन पीरियड में जाएगा, जो कि मेरा ऑलमोस्ट अलेवन पॉइंट फाइव और ट्वेल्व के आसपास है, तो मैं यहाँ पे अलेवन पॉइंट फाइव दूंगा। एंड then फिर हमारा वन, फिर अलेवन पॉइंट फाइव कांस्टेंट है, तो eleven point five and till whatever node it is, okay. और इसमें आपको एक और चीज़ देखना है कि मे बी पॉसिबल है कि आपके पेपर में दे रखा हो कि ये जो one two three four five five periods है ना, वो फाइव पीरियड्स इक्वल डिस्टेंस है। That means जो मेरा टाइम होगा, फॉर एग्जांपल हमने टेन सेकेंड ले रखा था, उसको मैं पहले डिवाइड करूँगा फाइव से, कैलकुलेटर लेता हूँ, ठीक है। सो, हमने क्या कह रखा है कि हम टेन सेकेंड यूज़ करेंगे, टेन सेकेंड इसको मैं डिवाइड करूँगा फाइव से, ओके। सो मेरे पास टू आया, यानी कि हमारा क्या हुआ कि जो ये पहला वाला सेक्शन ये टू सेकंड टू सेकंड तक रन करेगा, यानी कि हम क्या करेंगे यहाँ पे ज़ीरो एंड then यहाँ पे मेरा हो जाएगा टू। मैं जस्ट एग्जांपल भी दे रहा हूँ कि अगर उन्होंने दे रखा है कि मेरा पूरा सेक्शन इक्वी डिस्टेंस पे लाई कर रहा है, जैसे पहला, जैसे यहाँ पे इन्होंने क्योंकि नंबरिंग दे रखा है ना, सो फर्स्ट नंबर हमारा क्या है कि कह रहे हैं कि ये ये इक्वी डिस्टेंस है या first section is 1.5 times, second is two times, like this उन्होंने कुछ दे रखा होगा। तो मैं एग्ज्यूम करके चल रहा हूँ कि उन्होंने ऐसा दे रखा है कि इक्वी डिस्टेंस है। सो फाइव सेक्शंस है हमारे पास, तो हमने डिवाइड किया, यानी कि ईच सेक्शन हमारा टू सेकेंड का होगा। पहले सेक्शन में नोड हमारा ज़ीरो से वन तक है, लाइक नाइन पॉइंट फाइव तक जो गया है वो टू सेकेंड लिया, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या होगा, नेक्स्ट हमें कह रहा है यहाँ से इंक्रीमेंट करने को, यानी कि अब जो ये टू सेकेंड है ये कितना नोट्स गिनना होगा, one two three four five six seven eight nine ten eleven, eleven node है, यानी कि हमारा क्या हो जाएगा two divide by eleven that is equals to हमारा one point one eight. So next जो हमारा हो जाएगा ये हो जाएगा two point one eight, then we will add one eight again, that is two point three six, like this we will increase. So eventually after this uh, consolidation period we will get four, because हमने टू को डिवाइड कर रखा है। नेक्स्ट यहाँ फोर हमारा एंड हुआ, यहाँ से हमें फिर टू ऐड करना है, that is six. Okay six. अब जो भी ये हमारा डेटा बनेगा इस डेटा को हमें Amplitude वाले में डायरेक्ट कॉपी करना है। तो ये बेसिकली हमारा इस तरह से ग्राफ हमारा Amplitude काम करता है। हमें इस तरह से डेटा क्रिएट करना होता है और ये डेटाज हमें abaqus के अंदर डालने होते हैं, ठीक है। I hope कि आपको इसमें बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। इस वीडियो में आपने सीखा होगा कि जो हमारा Amplitude डेटा होता है डेटा होता है उसको हम यूज़ कैसे करते हैं, उसको क्रिएट कैसे करते हैं, किसी ग्राफ से उस डेटा को हम निकालते कैसे हैं, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में थी, ठीक है। अगर आपको समझ नहीं आया आप वापस से इसे रिपीट करके देखें, आपको प्रॉपरली समझ में आएगा। और फिर भी ना आता हो तो आप मुझे telegram पे कॉन्टेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं वहाँ पे भी हेल्प कर देता हूँ आपकी। सो, बने रहिए हमारे इस चैनल के साथ और कृपया लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी ये सारी चीज़ें और ये सारी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। धन्यवाद।